हेलो दोस्तों आपका हमारे चैनल 0 to infinity में सफाकते हैं दोस्तों अगर आपको भी प्रॉब्लम आ रहे हैं कि लिखा रहा है इस ब्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें आज की वीडियो में पताऊंगा तो वीडियो पसंदाए वीडियो को लाइक जुरूर कीजेगा हमारे चैनल 0 to infinity को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को step by step follow कीजेगा आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो solve हो जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस प्रॉब्लम को solve करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है हमें अपनी device की setting है इसको open कर लेना है setting open करने के बाद हमें यहाँ पर जाना है connection and sharing वाली option पर click करना है इस पर click करने के बाद हमें क्या करना है जैसे आप इस पर click करेंगे यहाँ पर reset option होगा wifi, mobile data और bluetooth को इनको reset कर दिजेगा इनको reset करने के बाद नीचे scroll down करना है setting में फिर से setting में scroll down करने पर एक option दिखेगा apps का इस पर click कर देना है जैसे आप इस पर click करोगे आपको manage apps का option देखेगा इस पर click कर देना है manage apps में आने के बाद हमें क्या करना है right side door पर three dots दिखेगे इन पर क्लिक कर देना है और यहां पर लिखाएगा reset app preferences का तो इन पर क्लिक करना है इन पर क्लिक करने के बाद यहां पर अपने app को reset कर दीजिगा reset करने के बाद हमें क्या करना है हमें यहां पर जिस भी app में problem आ रही थी उसको simply हमें करना है उसको open कर लेना है example के लिए मैं कोई और आप open कर लेता हूँ तो आपको जिस एप में problem आ रही है आपको एप को open कर लेना है उस एप को open करने के बाद सबसे पहले उसकी storage पर आना है storage पर आने के बाद storage का clear catch कर देना है storage का clear catch करने के बाद per mission, deny नहीं करने है, सारी permissions enabled करने के बाद, हमें जाना है other permission पर, other permission पर आने के बाद कहां भी सारी permission, same to same one by one enable करते नहीं है, यह सब करने के बाद, हमें niche scroll down करना है, niche scroll down करने पर एक option देखेगा, restrict data usage का, तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा Wi-Fi और Mobile Data तो इन दोनों को Enable कर दिजेगा इन दोनों को Enable करने के बाद आपको निचे Scroll Down करना है और यहाँ पर एक Option दिखेगा Clear Default इस पर क्लिक करना है और साथ में आपने आपको एक बार 4 Stop कर दिजेगा 4 Stop करने के बाद एक बार अपने डिवाइस को Restart किजेगा और Restart करने के बाद एक बार Try किजेगा आपकी जो Problem है वो Solve हो जाएगी तो Thank You Guys